वेल्कम दोस्तों, नमस्ते, हेलो आपका स्वागत है विद्धिय स्टेडी के online classes में मैं नफ्तेज सिंग आप सभी का स्वागत करता हूँ और नए साल की शुरुवात के साथ इंजन रेलवेस जोके भारत का सबसे बड़ा financial enterprise है आप लोगों के लिए लेके आया है RRB JN की vacancies जी हाँ दोस्तों, 14,000 से जादा vacancies और उसके अंदर 8,000 vacancies आपके electrical और mechanical के लिए और मैं नफ्तेज सिंग आपका mechanical का ये syllabus cover करवाने में help करूँगा जी हाँ दोस्तों, ये हैं वो 8 topics जो आपको mechanical के लिए cover करने हैं और ये guarantee मैं ये ले सकता हूँ कि अगर ये our topic आपने हमारी online classes के दुरूप पढ़ लिए तो आपको JN बनने से कोई नहीं रोक सकता Mechanical Engineering, JN 2019 के लिए mechanical के topic सहाँ पर आप देख सकता है Strength of Materials, Fluid Mechanics, Heat Transfer Theory of Machine, Thermodynamics, Power Engineering जिसके अंदर आपके gas, turbines, वगर सारे topics cover होंगे Casting यहाँ पर आप देख सकते हैं और Metrology and Inspection तो दोस्तो आज का जो हम topic पढ़ने जा रहे हैं वो एक casting Casting जैसा कि आप लोग जानते है Manufacturing का बहुत important topic है लेकिन दोस्तों manufacturing का topic इससे पहले आप ये समझे कि production और manufacturing में फरक क्या है Production engineering कहते है Production and manufacturing साथ में बोलते है लेकिन production और manufacturing के बीच में फरक कुछ समझना बहुत जादा जरूरी बीच बीच में इस तरह के मैं आपको facts बताता हूँगा ये facts आपको जानना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है ये facts इस तरह के facts हैं जो कि आपके सिर्फ JN के RRB JN एक्जाम में नहीं SSC JN एक्जाम हो चाहे RACB का JN एक्जाम हो चाहे आपका Water Resource WID का JN एक्जाम हो या आपका Gate एक्जाम हो हर उसमें ये सारे facts आपी के काम आने वाले हैं manufacturing के बात करते हैं और production के बात करते हैं basic concept है लेकिन ज़्यादा तर लोगों को पता नहीं होता दोस्तों आज मैं आप लोगों को बता रहा हूँ हमेशा के लिए आप लोगों को दिमाग में इराद रहे हो manufacturing की जब भी बात करी जाए तो हमेशा याद रखी है manufacturing is simply made by hands और production की जब भी बात करें तो production का मतलब होता है made by machines manufacturing की बात करें made by hands production की बात करें made by machines और यहीं से सबसे बड़ा important मैंने बोला था fact बताऊंगा fact सबसे बड़ा important यह है Rolls Royce car के बारे में आप लोगों ने सुना होगा Rolls Royce car जो है वो हमेशा manufacture करी जाती है इसलिए दुनिया की सबसे बहेंगी कार है क्योंकि उसका हर एक पार चाहे उसका gear हो चाहे उसका steering wheel हो चाहे उसका brake pedal हो, propeller हो सब कुछ manufacture करा जाता है यानि कि हातों से बनाया जाता है और यहीं से यह concept निकल के आया casting का casting और manufacturing यूँ मान लीजी कास्टिंग के अंदर यही चीज़ होती है manufacturing ही होती है लेकिन casting थोड़ा सा अलागे किस concept पर जाके वो आपको बताते है casting के यहाँ पर बात करी जाए casting के यहाँ पर बात करी जाए तो basically इसके अंदर आपको सबसे पहले तो casting का concept casting के types casting के अंदर होने वाले defects और उन defects की remedies casting के advantages और disadvantages और सबसे important topic casting का दोस्तो allowance दोस्तो हर बात के हर सिक्के के दो पहलू होते हैं हर चीज़ के advantage, disadvantage बराबर होते हैं यहाँ पर casting के advantage और disadvantage भी होंगे disadvantages को हटाना है defects को हटाना है उसके लिए allowances परना जरूरी है हर एक topic पर पूरी तरह से deeply discuss करेंगे हर एक topic को देखिए, सुनिए और समझिए सबसे पहले बहुत करने casting के concept की casting का concept अगर देखा जाए तो simply casting को इस तरीके से define करे जाएगा कि casting में आप एक molen metal पिगलावा metal लेकर एक pre-defined mold cavity यहाँ देखेगा दोस्त मैं क्या लिख रहा हूँ pre-defined mold cavity जिसका सीधा साधा मतलब है कि एक ऐसी cavity आपने बना दिया है जिसकी pre-defined यानि कि उसका size उसकी thickness, उसकी length उसकी चोड़ाई, लंबाई हर चीज आपने पहले से fix कर रखी है यानि कि इसको इस तरीके से देख सकते है कि आपने pre-defined mold cavity अगर बनाई तो आपने एक ऐसी cavity बनाई जिसके अंदर की यह जिसका 5 cm जिसकी length है और यहाँ पर 3 cm की height है तो यह आपकी pre-defined mold cavity है क्योंकि आपने इसमें length define कर दी आप आपने height define कर दी अब आपको क्या करना है खाली एक molar metal लेके आना है पिगलावा metal लाईए metal कोई सा भी लाईए aluminum लाईए brass लाईए zinc, copper, lead कोई सा भी metal लाईए इसमें डालिए थोड़े time के लिए उसे ठंड़ा होने के लिए छोड़ दीजिए casting में से mold में से निकाल लीजिए और आपके पास जो बनके आएगा वो आपकी casting है तो casting का सबसे simple concept जो बनके आएगा वो ये आया है कि casting के अंदर पिगलावा metal mold and metal आप लोग लीजिए एक predefined mold cavity जिसके अंदर सारे parameter defined है उसके अंदर डालिए cooling करने पर आपको जो मिलेगा वो आपके casting है लेकिन दोस्तों casting बनाना इतना आसान नहीं है casting के कुछ advantages है casting के कुछ disadvantages भी है बात करते हैं casting के कुछ advantages की casting का सबसे बड़ा advantage की ये एक बहुत ही simple method है complex parts बनाने का complex shapes बनाने का और complex shapes से मेरा मतलब है कि यहाँ पर यह हमारी mold था इसके अंदर आप molar metal ला लिए आपको इस तरह की casting तयार होके मिल जाएगी आप कैसा भी mold बनाए किसी भी shape का किसी भी size का किता भी मोटा छोटा बड़ा सब आपकी choice है उसके अंदर molar metal डालिए जैसे ही उसके अंदर molar metal डाला आपको casting मिल जाएगी यानि की complex shape आप easily casting के अंदर बना सकते हैं जैसे ही आपने complex shape बनाए तो दूसरा सबसे बड़ा advantage दोस्तों और इसके उपर आप मान के चलिए कि कभी कभी question बन सकता है directly question इसमें ये पूछा जा सकता है क्योंकि manufacturing के दोस्तों और जो processes है cold working process हो hot working process हो या उसके अलावा extrusion process हो forming processes हो लेकिन यहाँ पर casting एक जो process है ये एक ऐसा process है जो आपके brittle and ductile दोनों ही material के लिए अच्छे से काम आएगा brittle और ductile दोनों ही material के लिए ये process पूरी तरह से use करा जा सकता है दूसरे जो processes है वो या तो brittle के लिए defined है या ductile के लिए दोनों के लिए तीसरा advantage ये एक less expensive process है क्योंकि यहाँ पर जो tools इस्तिमाल किये जा रहे है यहाँ पर जो tools इस्तिमाल किये जा रहे है वो basically या तो आपके लकडी के patterns बना जाते हैं और दूसरा आपको basically sand लेके अन्य होती तो वो sand और लकडी के patterns ये इस process को less expensive बना देते हैं और चौथा and main advantage multiple production multiple production जिया दोस्तों जित्ते ज़्यादा pattern आप लगा सकते हैं उत्ते ज़्यादा pattern लगाए हर एक pattern के अंदर हर एक mold के अंदर आपना moulin metal डाल लीजिए जित्ते ज़्यादा आपने mold and metal डाला जित्ते pattern आपने डाले उत्ती है आपके casting तयार हो सकती है लेकिन जैसा कि मैंने पहले बताया हर सिक्के के दो पहलू होते हैं advantage हैं तो disadvantage भी होंगे disadvantage की बात करते हैं casting के कुछ disadvantages casting के disadvantages casting के disadvantages की बात करें तो सबसे पहला disadvantage का यह है कि एक laborious process है यानि कि इसमें जो मजदूरी लगेगी जो महनत लगेगी वो जादा लगेगी जी हां मैंने casting को पहले एक simple process बताया है लेकिन यहां मैं इसे मजदूरी या ज़्यादा laborious process बता रहा हूँ जी हां दोस्तो casting बनाना simple है casting को बनाना simple है लेकिन casting बनाने के लिए जो तयारी करी जा रही है pattern बनाना mold बनाना जैसा shape चाहिए वैसा mold तयार करना वो process जो है वो laborious process है वो बहुत जादा मजदूरी वाला process है महनत और time और dedication और सावधानी से किये जाने वाला काम है यानि कि time और effort यहां पर थोड़ा सा जादा लगेगा कास्टिंग जब हम बना रहे हैं जब हम कास्टिंग बना रहे हैं उसको जब उनने mold के अंदर डाला mold के अंदर डाला तो mold जो आपका था वो कैसा था? वो rate का बनावा था वो sand का बनावा था आगे जाके दोस्तों हर चीज़ को deep में discuss करूँगा कि sand किस तरीके से use करी जाए dry sand use करी जाए या core sand use करी जाए core sand use करी जाए तो उसके अंदर कौन सा binder मिलाए जाए क्यों मिलाए जाए कैसे use होगा? facts को बताते भी आपके जो question आ चुके हैं या जो question आएंगे सभी एक साथ clear हो जाएंगे यहाँ देखिए मैंने बताये कि laborious process है casting लेकिन दूसरा सबसे बड़ा disadvantage इसका क्या है? दूसरा इसका सबसे बड़ा disadvantage है वो यह है कि इसके अंदर silica grains जो है वो आपकी casting के उपर stick हो जाते हैं silica grains stick on casting यानि कि आपने जो casting तयार करी उसके उपर मिट्टे के कुछ कंकर और दाने लगे वे होंगे यानि कि उनको हटाने के लिए आपको उसकी दुबारा machining करनी पड़ीगी और जैसे आपको उसकी machining करनी पड़ीगी तो आपकी जो casting के उसका size reduce हो जाएगा यहीं से फरक पड़ेगा दोस्तों कि उसका mass भी कम हो जाएगा तीन तरह के process होते हैं एक होता है positive process जिसमें mass add होता है जिसको joining process कहते हैं आप लोग welding एक होता है negative process यानि कि machining process जिसमें machining आप अपने tool की help से machine की help से उस material के उसके work piece के उपर से material हटा देते हैं तो वो एक negative process है कि उसमें mass कम हो रहा है एक होता है zero process जो कि forming process होता है जिसके अंदर ना तो आप material add कर रहे हैं ना material को reduce कर रहे हैं यानि कि इसका best example आप सोच सकते हैं कि इसका best example एक कुमार जो मटका तयार करता है तो जित्ती मिट्टी लेता है उसी मिट्टी का मटका बनाता है एक हाली shape change करता है लेकिन zero process है क्यों? क्योंकि उसके अंदर उसने ना तो material add करा है ना reduce करा है तो casting के अंदर बात करें silica grains जो हैं इसके casting के उपर जाके लग जाएंगे silica grains तो उनको हटाने के लिए machining process करना पड़ेगा जैसे ही उसके अंदर machining करी तो उसका weight reduce होगा उसका mass reduce हो जाएगा यानि कि आपने महनत करके casting बनाई लेकिन उसको फिर वापिस से आपको machining करके उसका mass और weight कम करें तो यह इसका एक second disadvantage है जै यहां दोस्तों तो disadvantage और advantage हमने यहां पर देखे आप इन disadvantage को हटाने के लिए आप इस disadvantage को हटाने के लिए जो आप चीज़ करेंगे वो इस topic का इस casting का main part ही ही से शुरू होता है